हलो स्ट्रेंट्स हाव आरियों चलिए आए आज करते हैं केल्कूलस फॉर फिजिक्स यानि कि फिजिक्स में यूज होने वाले केल्कूलस को आज जान लेतें बच्चो चाहे आप 11th के स्टुडेंट हैं या 12th के दोनों के लिए बहुत ही जरूरी है 12th के आज तो की जो स्टेंट है बच्चों उन्हें फिजिक्स के सिख्षक पाय ये कहते रहते हैं कि मैथ के टीचरों कहिए आपको पहले केल्कुलस बढ़ा दे क्योंकि केल्कुलस का फिजिक्स में बहुँ ज़्यादा प्रियोग होता है तो बच्चों चलिया आईए आज केल्कुलस और फिजिक्स में डिफ्रेंसियेशन करते हैं और जानते हैं कि कैसे डिफ्रेंसियेशन का यूज फिजिक्स में होता है उसका परियोग जानते बच्चों डिफ्रेंसियेशन कैसे किया आता है आईए जानते हैं तो बच्चों मैंने इस टॉपी का नाम रखा है क्याल्कुलस फ क्या निखा है मैंने differentiation इसे हिंदी में रहते हैं बच्चों और कलंग अव कलंग इसे हम डी आयड दी एक्स के नाम से जानते हैं डी वाई डी एक्साओ यहां पर जो जिसका निकालना होग वह हो यहां पर रख देना है तो बच्चों उतना डीटेल में रही हैं क्योंकि आप math नहीं पढ़ा रहे हैं सिर्फ physics में calculus यूज जान लेना है ताकि जब physics के सिख्षक आपको physics में इसका यूज करें तो आप बासानी से समझ में आ जाए इसलिए मैं sun shape में जाता हूं ज्यादा long में नहीं आता हूं क्योंकि math में तो बहुत deeply पढ़ना है differentiation और integration तो चलिए जान लेकते हैं सिर्फ physics में यूज होने वादने calculus का है तो सब्सक्राइब पहला है differentiation का फिर integration करेंगा आप नेक्स बीडियो में अभी आप differentiation जान ले calculus में कैसे यूज़ता है तो पहला है जो d x to the power n by d x क्या है बच्चों d x to the power n by d x x to the power n by d x तो बच्चों इसमें क्या फ़ुदा होगा n x पर power n minus 1 x पर power n मतलब x पर जो भी power n बच्चों वो आगे आगा और उसमें घटा देना है मतलब क्या होगा जो power था into में हो गया उसमें एक घट गया तो d x to the power n by d x क्या फ़ुदा हो बच्चों n x पर power n minus 1 suppose यह बच्चों एक example दे रहे हैं इससे दिया y equal to x to the power 4 y equal to x to the power 4 इसको हमें differentiate करना है तो बच्चों इहां लिख देगा differentiate with respect to x d से हो गया differentiate w से हो गया with r से हो गया respect 2 तो है पुरा-पुरी x differentiate with respect to x यानि की x के suffix अवकलन करने पर तो बच्चों यहां बच्चों यहां बच्चों पर d y by d x d y by d x किते हैं बच्चों अब y का value क्या दिया है x to the power 4 इस y के बद्दे में लिखते हैं बच्चों x to the power 4 और by में क्या है d x power कितना है बच्चों 4 है क्या समझाएं थे जो भी power रहेगा power को आगे कर दिजिएगा और उसमें एक घटा दिजिएगा n-1 तो 4 में एक चलाएं क्या बच्चों यही तो differentiation है x to the power n का n x पर n-1 जो भी power है बच्चों उसमें एक घटा दिजिएगा तो बच्चों पहला फंबला आपने चाना चलिए एक जांपर देकर और आपको क्लियर करते हैं ताकि दिख्कत नहों बच्चों एक जांपर नमबर 2 देखिए y प्राबर 4 x to power 6 2 x to power minus 2 ठीक है बच्चों तो क्या करेंगे difference यह with respect to x दिख देना है बच्चों किजिएगा आप d y by dx है ना अब y का जो value का यह और यह यह x पावर 6 था बच्चों अब y का value क्या है यह और यह है बच्चों तो क्या करेंगे देखिए तो d कितना है 4 x to power 6 2 x to power minus 2 और पूरा बच्चों dx से दिए समझ गया है अब दोनों को बच्चों अलग अलग कर दिए कैसे अलग कर दिए ध्यान दिए बच्चों यह फोर है यह फोर है फोर को बच्चों d से पहरे लिख दिएगा कोई भी अंक रहेगा 2 4 5 6 7 8 और उसको साथकर x भी रहे तो इस फोर से को मतलब नहीं है उसको क्या करें आगे कर दिए बच्चों और यहां लिखेंगे d x पर कितना यह है 6 by ds क्या है बच्चों यह फोर यहां लिख दिए x पर 6 था तो d by dx तो लि लिखना है बच्चों अब दिए बच्चों क्या कि दिए गार यह फोर इस खोर को उता लिए बच्चों अब क्या पावर में है पावर में 6 दिख रहा न तो 6 चे को आगे करेंगे और क्या समनाए थे जो भी पावर रहेगा उसमें एक घटा दिए आगए 5 वह गया 6-1, 5 हो गया, आप देखिए बच्चों, यह क्या है, minus, यह कितना है, 2, यह जो question में तो था, वही दो लिखे हैं, उतार देखिए बच्चों, अब देखिए, power में कितना है, x पर आप में हम रहा है, minus 2 है, है न, minus 2, तो बच्चों, minus 2 आगे होगा, और उसमें एक घट जागा, तो बच्चों, minus 2 में 1 घटाएंगे, minus 2 में 1 घटाएंगे, तो यह होगा, minus 3 होगा, minus 2 और minus 1 क्या होगा, minus 3, यही तो डफ्रेंसेशन होगा, क्या करेंगे, 6 के 24, x पर 5, यह minus, minus क्या होता बच्चों, पलास, डिहाँए, पलासा कर दीए, ठीक है, आप देखिए, 2, 2 रिखि आप चाहें तो इसको नीचे भी लिए सकते हैं इस तरह से 24 एक पर 5 फोर होगे बच्चो और बाय में करिए देगे एक पर 3 एक पर 5 फोर मानस 3 था नीचे ले आए तो क्या हो गया पलास 3 हो गया समझके बच्चो चलिए देखते बच्चो अला आप बच्चो जो दूसरा फोर्मूला से वह बच्चो वह फोर्मूला आपका है बच्चो ध्यान देजेगा दी सी बाय दी एक सी का मतलब अच्चो यहां कर हो गया च्चो जी रो होता है एक चांपल देखिए मालों बच्चो वाई आपका है x is power x square plus 6 है ना तो क्या करना मतलब बच्चो डिफेनसियेट विध रिस्पेक्ट टू एक्स ठीक है बच्चो यहां लिखेंगे d y by d x अब y का बेल्व यह दोणा है x square plus 6 तो यहां लिख दिए बच्चों, x square plus 6y क्या दिए, ds, इस y का value x square plus 6 बठा दिए, अब आपको अलग कर दिना है, कैसे बच्चों, d x square by dx plus, देखे, d x square by dx, यह पलस यहां दिए, अब 6 है, तो d 6y, ds, देखे, नीचे में किसके respect में है, लिखते है, differentiate with respect to x, कि यहां x था, x देखे, तो नीचे में ds दिए, आप देखे, यहां जो 6 है, बच्चों, यह 6, ब्रैकन दिए, यह 6 में तो नहीं x नहीं है, तो जहां number के साथ x नहीं रहे, उसे हम differentiate करेंगे, तो value 0 होगा, धान दिएगा, यहां तो x पर 2 है बच्चों, x square है, तो क्या बच्चों, जो भी power है, power आगे बजागा, और उसमें 1 घड़ जागा, तो क्या हुगा, 2 बच्चों, आगे की और x दिए, दो में 1 घड़ा दिए, 2 मानस मल लिख दिए बच्चों, ध्यान दिए, आप देखे, यहां पर 6 के साथ कहीं भी x नहीं है, तो constant हो गया, क्या उसका एक क्यान लिखके खतम हो गया, और पला उस जिरो, खतम हो गया, तो बच्चों, यह 2 x हो गया, x square प्लस 6 का डिफ्रेंसियेशन के आगा बच्चों, 2 x हो गया, चलिए बच्चों, और देखते हैं, अगला formula, तीन नमबर हो बच्चों, तिसरा formula बच्चों में, d, e पर पाव पावर, x, y, dx, तो बच्चों, e यहां हो गया, exponent, e पर कुछ भी पावर है बच्चों, e पर x है, तो e यहां exponent हो गया, तो e पर x तर फर्म रहा हो बच्चों, e तर पावर, x भी होगा, ठेक बच्चों, अब हैं यह इजांपल देखतें बच्चों, मान जाते हैं, y 5x, क्या बच्चों, e तर पावर, 5, थुला असा गॉर्स लिखें, कैसे करते हैं, डिफ्रेंस ये, वीथ, रिस्पेक्ट टु एक्स, लिख दिया बच्चों, खाले u से किये, यहां जागा, dy बटे, dx, यह क्या बच्चों, e पर पावर, d, e पर 5x, आप भ्यान देजे बच् आप एक्स था, तो नीचे कितना आया था, e पर x था, यहां x था, यहां x था, यहां x थो है, नहीं कोण चीज़ है, यहां पर 5x, तो यहां नीचे क्या बच्चों, 5x आजाएगा, जो भी e के उपर में पावर देगा, वो नीचे आजाएगा, ध्यान रखिएगा, फिर into, चुकि हमें निकालना है, dy by ds, ds तो नहीं आया, कोंची आया, 5x आया, तो बच्चों, यह जो 5 को नहां उतार देगे बच्चों, और यह जो x देख रहे हैं, यह जो x था 5 साथ में, उसको फिर से डिफरेंसीर कर देगे, dx by dx, थोड़ा सा बच्चों, होड़ा अलग सा, इ इस x को क्या रिखे हैं, बच्चों, d by dx को लिखना ही है, डिफरेंसीर मतब d by dx लिखना ही है, और यह जो x था, वो यहाँ बठा दिये, तो गया, dx by dx, यहां तो बच्चों, आप बच्चों, e में बच्चों, 5x है, तो हम क्या रिखा हैं, देखा हो बच्चों, e पर x का, e पर x ही होता है, तो e पर x पर x ही होता है, तो e पर 5x है क्या होगा, 5x, इन्टू, कितना हो गया, 5, यह पांच के जिए बच्चों, और यह क्या है, 1 हो गया, तो 5, वण जा, 5, e पर 5x, बच्चों, पेजीदा लगा, चलिए इसको और एक तरिका से करते, बच्चों, अगर यह दो लोग पेशिदा लगा आपको यह नियम कर पेशिदा लग रहा है तो और आपको हम आसाहम करतें देखिए हैं दिजिए उच्छो इसी कावच्छो हम एक फर्मॉला और आख के लिए बनाते हैं दे पर पावर मालने ची आपका ए एस बाइड एक से तो बच्छो च्छो रिए आपको इस कावशन आट पावर आख सांट है उसको आगे लिए नियुकर ठीजिए और सेम पीशिदा अगा देगा क्या हुआ एक से आखा एक से अब जोने हैं तो यह निया हमाले ची आपको या differentiate with respect to x लिख देना है यहाँ लिखनेंगे बच्छो ड, y बटे, dx और y का जो भेलर याँ पूरा पूरा उता दाव दे, d e पर फावर 10x, y बच्छो dx हो गया ना, आप देखिए, e पर फावर a x, a के जिर्फा में कुतना है, 10 है, फ्रमुला क्या था, a e पर a x, जहाँ पर a हो आप पर लिख देंगे हम, 10 है, 10 है, 10 है बच्छो और e पर a x, हमने सेम दूसे हो मही लिख देखिए, e पर 10x, e पर पावर क्या है बच्छो, 10x, यही आपका दिफ्रेंसेशन हो गया है, हो गया ना, आसान, चलिए, और देखिए अग बदा, मानू लिखे बच्छो, आपका पोस्टन है, y बरावर, e पर पावर, माइनस a x, तो क्या देखिए बच्छो, डिफ्रेंसेट विख रिस्पेक्ट टू, x, नहां लिखिए हम, dy by dx, फ्रमूला क्या हो जाएगा, माइनस a दिया है, तो माइनस a, e पर पावर, माइनस a x, माइनस रहेगा तो, ऐसे फ्रमूला क्या किजिए बच्छो, डिफ्रेंसेट विख रिस्पेक्ट टू, x, लिख देखिए बच्छो, ध्यान लिखिए, आप यहां करेंगे, dy बटे, dx, क्या दिया, e पर माइनस 3 x, तो माइनस a था, माइनस a बटतो, माइनस 3 होगे बच्छो, और आपका e पर पावर, जो था, same to से बिख दी, यह आपका डिफ्रेंसियेट हो गया है, e पर पावर, x, ठीकर होगे, इपर पावर, minus a x का, आप बच्छो, यह चौत्छा फंबला से है, बच्छो, उध्यान लिखिए, चौत्छा नमर फंबला है, y ब्रावर, e, a पर पावर, x, y ब्रावर, a to the power x, इसका फंबला होता है, बच्छो, d, a to the power by x का, d, a to the power x का फंबला होता है, क्या फंबला होता है, बच्छो, a पर पावर, x, into log है, अच्छा, इध्यान रखिए, उसमें e पर पावर, x था, तो e पर x होगा, अब a पर पावर, x आ गया, तो इस फंबला क्या हो गया, a पर x, into log है, इस बात को समझेगा वहाँ आगर E लिखा रहे तो E बच्चों आपका होता है Exponent क्या था बच्चों? Exponent और E के अलावा अदर रहा BC, BC, D, BC, D, F, G, H, I, 2, 3, 4, 5, 6, 7, सब को constant कहेंगे E के अलावा बाटी जो भी रहाँ A, B, C, E, इछोड़के A, B, C, D A, B, C, D, F, G, H, I, सब कॉंस्टन बोलेंगे 2, 3, 4, 5, 6, सब को constant बोलेंगे A के अलावा अगर E कुछ भी रहाँ के पांकी सब रहेगा तो फ़र्मरा क्या होगा? A पर X इंटू लॉग A जैसे बच्चों आपके एक्जाम्पल देशेएक एक्जाम्पल मालेज आपके हाँ Y परावा पर 4 पर पावर X तो लेखे देखे बच्चों differentiate with respect to X तो क्या है बच्चों? D Y पर D X 4 पर पावर X है तो क्या है बच्चों? देखिए A पर X है यहाँ 4 पर पावर X है लेखे देखे देखे 4 पर X इंटू क्या होता है? लॉग A लॉग A लॉग A के जहां कितना है बच्चों? देखे यहाँ पर A पर X था यहाँ 4 पर X था मैंने A के जहां में 4 है तो जिसे लॉग A है लॉग 4 यह बच्चों आपका हो गया differentiation हो गया बच्चों तो बच्चों एक फ़रुला और देखिए D Y by D X यानि कि D log X by D X मतलब log X को differentiate करेंगे बच्चों हम दो होगा 1 by X ठीक बच्चों log star differentiate क्या होगा? 1 by X देखे एक example देखे बच्चों मानने यह यह बढ़ा लॉग का है log 4 X क्या है बच्चों? log 4 X को differentiate करना है क्या करेंगे बच्चों? यानि इतने का differentiate with respect to X तो यहाँ क्या हो बच्चों? D Y बटे D X log 4 X है यहाँ पर log X था log X क्या फ़मुला होगा था? 1 by X मतलब यहाँ लिखे रहे हैं D log X by D X यानि कि log X का फ़मुला होगा 1 by X तो यहाँ पर लेकिन बच्चों log 4 X है सिर्फ X नहीं है तो कोई बड़ा tension का बात नहीं है X के साथ में क्या? 4 है तो यहाँ पर देखिए X के साथ में क्या था? 1 था नहीं इसलिए क्या है? 1 by X है यहाँ पर लेकिन फोड़ आक्स है तो बच्चों यहाँ कर देगा 4 by X यह हो गया differentiation तो बच्चों आज आपने calculus for physics में differentiation का 5 formula जान गया अब बच्चों इसका next part को समझने के लिए next video का इंतिजार कीजिए बच्चों मैं इसके आगे formula number 6 से आपको next video बताँगों बच्चों टीजन गुडबाई बाबाई